हेलो फ्रेंड्स, कैसा है ये cake हम बना रहे हैं ब्यूटीफुल cake की recipe. तो यहाँ पर मैं blackforest cake बना रही हूँ, लेकिन कलर और डिज़ाइन उसका मैं अलग बनाऊँगी। ये एकदम से डिज़ाइनर cake है। तो मैंने यहाँ पर साढ़े तीन सौ ग्राम प्रीमिक्स से लिया है बेस, और इसके ऊपर मैं लगा लूँगी व्हिप क्रीम और ऊपर से स्ट्रॉबेरी क्रश, क्योंकि cake जो हम बनाते हैं chocolate cake, उसके अंदर स्ट्रॉबेरी क्रश बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। तो मैं पहली लेयर में स्ट्रॉबेरी क्रश लगाया, दूसरी लेयर में मैंने लगाया है chocolate सिरप और चोको चिप्स, ये दोनों भी मैं इसके अंदर डाल लूँगी। इससे क्या है, हमारा जो cake है तो रॉयल cake की तरह लगेगा और काफ़ी टेस्ट इसका अच्छा आएगा। अगर आप इसको bakery के लिए बना रहे हैं तो ज़रूर आपका जो कस्टमर है उसे बहुत पसंद आएगा ये cake, आप ज़रूर ट्राई कीजिए। तो मैं अच्छे से अब व्हिप क्रीम चारों तरफ लगा लूँगी और इसको एकदम से मैं फाइनल टच दे दूँगी। मैं इनकी करम कोट एकदम से हटाकर अब मैं व्हिप क्रीम के अंदर डालूँगी थोड़ा सा पिंक कलर, और इसमें मैंने स्ट्रॉबेरी स्ट्रॉबेरी एसेंस डाला और मैंने इसको अच्छे से चारों तरफ लगा दिया। पिंक कलर डाला क्योंकि ये लड़की का बर्थडे था तो मैंने इसमें पिंक कलर डाल दिया था। तो इसको अच्छे से हम फिनिशिंग कर लेंगे, इसके ऊपर से साइडों से अच्छे से फिनिशिंग होने के बाद हम इसमें डिज़ाइन की आगे करते हैं, डिज़ाइन बनाते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर से नीचे से कर लूँगी कॉम स्क्रबर से इसकी फिनिशिंग दे लूँगी साइडों से, और ऊपर से हम ब्रश की सहायता से इसमें लाइनिंग देंगे, जिससे क्या होता है कि जो हमारी फिनिशिंग अच्छी ना होती, कभी कई बार ऐसा होता है कि फिनिशिंग अच्छी नहीं आती तो ब्रश की सहायता से फिनिशिंग काफ़ी अच्छी आ जाती है और देखने में एकदम से बहुत ही सुंदर लगती है। अब यहाँ पर मैंने एक पाइपिंग बैग में भर लिया है जेल और स्ट्रॉबेरी, ये क्या सॉरी जेल और इसमें मैंने chocolate सिरप डाल लिया इसके अंदर और मैंने अच्छे से इसको मेल्ट कर लिया, मिक्स कर लिया थोड़ा सा एक चम्मच पानी डालकर, और इसे अच्छे से हम पूरे इसमें इस तरह से थोड़ा सा घुमाते हुए डिज़ाइन बनाते हुए कर लेंगे और इसकी ड्रॉपिंग कर लेंगे, जिससे क्या होगा हमारा जो एक cake का एक जो साइड है उसमें ड्रेपिंग डाल देंगे और एक साइड को हम इसी तरह से छोड़ेंगे, उसमें हम कुछ अलग डिज़ाइन बनाएंगे। तो ये मैंने एक तरफ से मेरा फाइनल हो गया, पूरा हो गया, यानी कि आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा है। अब मैंने लिया है स्टार नोजल और उससे मैंने वाइट क्रीम से स्टार वाले जो फूल होते हैं तो मैंने थोड़ा सा हैवी फूल बनाए और इसी तरह से मैंने पिंक कलर की क्रीम डालकर मैंने पिंक वाले फूल बना दिए। और अभी मैं स्टार नोजल से इसी तरह से राउंड करते हुए नीचे से डिज़ाइन बना रही हूँ, यानी स्टार स्टार बना रही हूँ। पहले मैं दूसरा डिज़ाइन सोचती थी बनाने के लिए, अब मैंने स्टार स्टार ही बनाए हैं और इनके बीच में मैं वाइट क्रीम से फिर से फ्लावर बनाऊंगी, जिससे हमारा ये जो cake है काफ़ी सुंदर लगेगा। दो शेड का जो cake है काफ़ी ब्यूटीफुल लगेगा, आप देख भी रहे हैं कितना सुंदर इसका डिज़ाइन लग रहा है। तो फ्रेंड्स ये आप ज़रूर ट्राई कीजिए। और जहाँ पर हमने chocolate गनाश डाला है वहाँ पर मैं डाल दूँगी थोड़ा सा सिल्वर कलर के बॉल्स और स्प्रिंकल्स बारीक वाले। और इससे जो हमारा cake है उसकी खूबसूरत काफ़ी अच्छी बन रही है। और जो हमने वाइट कलर का जो फ्लावर्स बनाए थे उसके ऊपर हम लगा देंगे साबुत चेरी। और इससे cake का जो लुक है वो बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल आने वाला है। यहाँ पर मैंने एक chocolate chocolate का दिल, हार्ट शेप का मैंने एक दिल बनाया, उसमें थोड़ा सा स्प्रिंकल कर लिया है मैंने, थोड़ा सा इसमें वाइट सिल्वर कलर का स्प्रे कर दिया और मेरा cake काफ़ी सुंदर बन के तैयार हो गया है। आपको मेरी वीडियो कैसी लग रही है? अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलती हूँ एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय एंड।